Himachal Pradesh में चुनाव प्रचार का आखिरी, उसके दो दिन बचे हैं। कांगड़ा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Congress पर हमला करते हुए कहा कि वो कभी स्थिर सरकार नहीं दे सकती Himachal Pradesh को। सिर्फ प्रधानमंत्री का ऐसा कहना है कि डबल इंजन की सरकार यानी BJP ही विकास कर सकती है Himachal Pradesh का। प्रधानमंत्री ने कहा कि Congress के खिलाफ लोगों में गुस्सा है, लगातार Congress एक के बाद एक राज्यों में चुनाव हार रही है और जहां हारती है वहां हारती ही जाती है, फिर नहीं आती।
2014 से 17, तीन साल Congress की सरकार ने कितने घर बनाए Himachal में? पूरे Himachal में पैसे भारत सरकार दे रही है, पैसे मोदी सरकार भेज रही है। Himachal में सिर्फ 15 घर बनाए, 15। शर्म आए ऐसा काम है कि नहीं भाई? ये Congress वालों का रिकॉर्ड देखो। और बाद में आपने जयराम जी की सरकार बनाई, और जयराम जी की सरकार बनाई, दिल्ली से मैं भी लगा रहा, हम दोनों मिल गए तो दस हजार गरीबों के लिए घर स्वीकृत हुए, आठ हजार घर बन गए, आठ हजार घर बन गए। भाजपा Himachal के युवाओं के निरंतर काम कर रही है। Himachal के लिए भाजपा का जो संकल्प पत्र आया है उसमें भी इस पर भी फोकस किया गया है। हेरिटेज टूरिज्म, जो हमारे ये मंदिर है, ये तीर्थ है, ये कितनी बड़ी ताकत Himachal के पास है। जब इनका विकास होगा, यहां सुविधाएं बढ़ेगी, तो टूरिज्म का कितना विस्तार होगा। इतने साल यहां Congress रही, क्या Congress ने Himachal की इस ताकत की बात की कभी? नहीं की, क्योंकि उसे ना तो Himachal के युवाओं की चिंता है, ना ही हमारी आस्था के प्रति उनकी आस्था है।
Himachal Pradesh में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूसरी रैली Hamirpur में थी। यहां उन्होंने सेना और सैनिकों से जुड़े मुद्दे उठाए और Congress पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि Congress के राज में कभी सैनिकों को सम्मान नहीं दिया गया, Congress ने हमेशा सेना का अपमान किया, ऐसा प्रधानमंत्री का दावा था।
यही Congress है जिसके राज में बॉर्डर पर सड़कें नहीं बनाई जाती थी, बॉर्डर पर बसे गांवों को मूल सुविधाओं से वंचित रखा जाता था। यही Congress है जिसने फौजियों को वन रैंक वन पेंशन के नाम पर चालीस साल तक लगातार धोखा दिया। चालीस साल तक चुनाव के पंद्रह पहले कोई भी वादा करने में वो झिझकते नहीं है। कोई भी वादा कर दो, अभी भी कर रहे हैं, ढेर सारे वादे कर रहे हैं। आपको ये भी नहीं भूलना है कि यही Congress है जिसके नेता आर्मी चीफ का अपमान करते हैं, फौज के लोगों की तुलना गुंडों से करते हैं। यही Congress है जिसके नेता सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाते हैं, हमारे वीर बेटे बेटियों के शौर्य को कटघरे में खड़ा करते हैं। भाइयों और बहनों, भाजपा की सरकार के लिए देश की सुरक्षा और सैनिकों की सुरक्षा सर्वोपरि है।